वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग कवर अप करेंगे ज्योग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और जहाँ कहीं ज़रूरत होगी वहाँ हम अपना एंकर पॉइंट्स बनाते हुए चलेंगे ताकि चीज़ें जो हैं वो आपको याद रहें। अभी जैसा मैं कमेंट सेक्शन देख रहा हूँ तो कमेंट सेक्शन में काफ़ी आप लोगों का अप्रिसिएशन मिल रहा है कि ये जो नया तरीका है जिसमें हम हर क्वेश्चन वाइज कुछ ना कुछ वहाँ पर ऐसा एंकर पॉइंट बनाते हैं कि क्वेश्चन के अंदर से ही आपको आंसर दिखने लगे। सो, आप आप लोगों को ये काफ़ी पसंद भी आ रहा है तो उसके लिए थैंक यू सो मच आप लोग अप्रिशिएट कर रहे हो यहाँ पर। और यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा, एक हमारे सब्सक्राइबर है रिया पाठक, इन्होंने बोला है सर कम से कम पचास क्वेश्चंस कवर अप करवाइए। अब देखिए जो दस क्वेश्चन मैं आपको कवर अप करवाता हूँ, दस पंद्रह बीस बीस तक मैं लिमिट रख रहा हूँ, ठीक है। इन क्वेश्चंस में अच्छा खासा टाइम लग जाता है क्योंकि यहाँ पर जब मैं आपको क्वेश्चन सिर्फ बता नहीं रहा हूँ, मैं आपको साथ के साथ याद भी करवा रहा हूँ, इसलिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस फिफ्टी करना नॉट पॉसिबल एट ऑल। और इतने ज़्यादा जब एंकर पॉइंट हो जाएंगे ना तो आपको याद भी नहीं रहेगा, फिर आप कंफ्यूज हो गए। सो इतना करो जितना एक बार में आप डाइजेस्ट कर लो और वो चीज़ें मतलब आपके दिमाग में ठहर जाएं कहीं, जो हमारी कोशिश भी है। अच्छा, इसके अलावा एक सब्सक्राइबर है स्टोरी टेलर, इन्होंने बोला कि सर ज्योग्राफी जो है आज तक बहुत कठिन लगती थी, चीज़ें याद नहीं रहती थी, बट अब जो है चीज़ें याद होने लगी हैं। So thank you so much, आप लोगों को ये पसंद आ रहा है इनिशिएटिव। बस आप लोग इतना ज़रूर करो यार प्लीज़, अगर आप में से जो भी मेरी बात सुनते हो, फॉलो करते हो, आप इस चैनल को लाइक करते हो, तो इतना ज़रूर करो, जब भी आप वीडियो देखो वीडियो को शेयर करना मत भूलो, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करो, और एटलीस्ट मेरी जो मेहनत है उसको यार एक लाइक तो आप दबा ही सकते हो ना, एक लाइक के बटन में क्या आपका जाता है। अगर नहीं लाइक करते हो डिसलाइक दबाओ, बट कुछ तो करो, मतलब न्यूट्रल मत रहो, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। पहले तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें, इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं, eight five six four eight eight zero five three zero, इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। यहाँ पर पूछा गया है कि अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड एक संयुक्त उपक्रम है। अगर सपोज आपको यहाँ पर यह भी नहीं दिया होता भारतीय परमाणु ऊर्जा निगम, और आपसे सीधे सीधे से ये पूछा गया होता कि अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड ये किसका एक संयुक्त उपक्रम है, तो अणुशक्ति का मतलब ही क्या हो गया, एटॉमिक पावर की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। सो इसमें भारतीय परमाणु ऊर्जा निगम यानी कि N P C I L ये तो होता ही होता, nuclear power corporation of India ये तो इंक्लूडेड होता ही होता, इसके साथ में कोई दूसरा होता। अब वो कौन सा होता, बस ये आपको यहाँ पर देखना है। सो यहाँ पर हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी यानी कि एन टी पी सी, ठीक है, एन टी पी सी और N P C I L इनका जो है संयुक्त उपक्रम है आपका अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हो इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कहाँ जल विद्युत गृह स्थित है। अब देखो जल विद्युत का मतलब क्या हो गया, हाइड्रो पावर। हाइड्रो पावर का मतलब हो गया कोई वहां पर डैम जरूर होगा, डैम से ही तो पानी बनेगा, ठीक है, मतलब सॉरी पानी नहीं बनेगा, बिजली बनेगी, डैम से ही तो बिजली बनेगी ना। अब डैम का होना ज़रूरी है, इसका मतलब कोई एक रिवर होगी, रिवर पर ही तो डैम बनेगा। अब यहाँ पर जब आप ये चार नाम देख रहे हो तो आपको कौन सी एक रिवर लग रही है। अगर यहाँ पर हम ऑप्शन ए की बात करें कोयना की, तो कोयना जो है ये एक रिवर है, ठीक है, कहाँ की, महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र में बहने वाली रिवर है कोयना, जिसके ऊपर एक बांध बना हुआ है और इसी बांध से जो है जल विद्युत यानी कि हाइड्रो पावर का जनरेशन हो रहा है। सो, ये हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा। तो बस आप यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं उनको ध्यान से देखो, कुछ ना कुछ लिंक ज़रूर बनेगा। जब हाइड्रो पावर की हम बात कर रहे हैं तो हाइड्रो पावर के लिए एक डैम का होना ज़रूरी है, डैम के लिए रिवर का होना ज़रूरी है, और रिवर सिर्फ हमें एक ही ऑप्शन में दिख रही है, वो है आपकी कोयना, जो कि महाराष्ट्र में बहने वाली एक रिवर है। और महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो एक नाम बहुत फेमस है महाराष्ट्र का, जिसके ऊपर आज भी राजनीति भी होती है, स्पेशली जो राष्ट्रवादी पार्टी है, ठीक है, वो शिवाजी को बहुत ज़्यादा यूज़ करती हैं। ये सही बात है कि शिवाजी मतलब बहुत वीर थे, सारी बातें थी, बट आज की डेट में उनका पूरी तरीके से पॉलिटिकल यूज़ हो रहा है। सो महाराष्ट्र की जब हम बात करेंगे तो शिवाजी अपने आप नाम आएगा। अब मैं शिवाजी यहाँ पर नाम क्यों बोला हूँ, क्योंकि ये जो डैम है इसके पीछे जो एक झील बनी हुई है, लेक बनी हुई है, उस लेक का नाम क्या है, शिवाजी लेक, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर याद रखनी है। शिवाजी सागर लेक, शिवाजी सागर लेक, ये कोयना जो डैम है इसके पीछे बनी हुई है। मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्न में से कौन सा क्षेत्र ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है? बंगाल की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, खंबात की खाड़ी या फिर कच्छ की खाड़ी। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, खंबात की खाड़ी। अब जो आप देख रहे हो खंबात की खाड़ी, तो इसमें आपको साफ एक शब्द दिख रहा है, खंबा, ठीक है, खंबा। अब कभी आप देखो कहीं भी आपके घर के पास में भी अगर इलेक्ट्रिसिटी का वायर आ रहा है पोल पे से, पोल का मतलब क्या, खंबा, तो पोल पे से ही आएगा, समझ रहे हो, पोल लगे होंगे, पोल से ही इलेक्ट्रिसिटी जो है आपके घर तक पहुंचेगी। अब ये पोल कहीं से जाकर तो इलेक्ट्रिसिटी को लेके आ रहे होंगे। जब हम टाइड्स की बात कर रहे हैं तो टाइड्स कहाँ आते हैं, समुंदर में आते हैं। अब समुंदर में जब टाइड्स आते हैं तो समुंदर का लेवल जो होता है वो कैसा हो जाता है, हाई हो जाता है, ठीक है।
अगर हमने एक ऐसे एरिया में जहाँ पर समुंदर का लेवल हाई हो रहा है और उस पानी को हमने किसी तरीके से डैम बनाकर रोक लिया, इधर साइड में हमने सपोज पूरा एक वो बना दिया जहाँ पर हम पानी को स्टोर कर रहे हैं, तो जैसे ही यहाँ पर समुद्र का लेवल हाई हुआ, ये पानी जो है इधर आना शुरू हो गया, ठीक है, यहाँ पर आकर भर गया। अब जब समुद्र का जो लेवल है वो नीचे गया, तब क्या हुआ कि यहाँ पाइप लगा दी और पाइप से पानी वापस लेते चले गए। अब जब डैम बना दिया तो यहाँ पर टरबाइन लगे होंगे, तो जब समुद्र के पानी का लेवल ऊपर जाएगा तब ये टरबाइन चलेगा। कैसे चलेगा कि समुद्र का पानी आकर इधर बेसिन में आकर जमा हो रहा है। अब जब इसका लेवल नीचे जाएगा तब यहाँ से पानी जो है धीरे धीरे इधर समुद्र की तरफ वापस जाएगा और टरबाइन फिर से चलेगा और जो खंभे हैं खंभों की सहायता से बिजली आप तक पहुंचाई जाएगी। तो ये प्रोसेस है टाइडल एनर्जी की जनरेशन का। बाकी खंबा आपको याद रखना है कि खंबे से ही ऊर्जा जो है वो आपके घर तक आ रही है। तो ज्वारीय ऊर्जा की हमने बात करी, ऑब्वियस सी बात है समुंदर से जब आप लेके आओगे तो खंबे तो लगाने ही पड़ेंगे ना, ठीक है। तो आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन सी। मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अभी हमने जो लास्ट क्वेश्चन देखा था वहीं से एक ट्रिक जो है वो यहाँ तक हम लेके आएँगे। कैसे कि यहाँ पूछा गया है भारत में ज्वारीय ऊर्जा की सर्वाधिक संभावनाएँ कहाँ पर है। आंसर क्या है, भावनगर। अभी हमने बात करी थी कि समुंदर से आप जो है एनर्जी का जनरेशन करके कहाँ तक पहुँचाओगे, नगर तक पहुँचाओगे ना। इसी चीज़ का तो भाव लेके आपने पूरा ये ज्वारीय ऊर्जा प्रोडक्शन का पूरा प्लांट लगाया, समझ रहे हो आप। तो आंसर हमारा क्या होगा, भावनगर। अब ये तो हो गई बात याद करने वाली। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जो मतलब ऐसे ही आपको रिमेंबर करना है, वो ये है कि अगर हम इंडिया में बात करें टाइडल एनर्जी की, तो इसके दो संभावित क्षेत्र हैं। एक है आपका कच्छ की खाड़ी और दूसरा है खंबात की खाड़ी। ये दो इम्पॉर्टेंट है। गुजरात का जो तटीय क्षेत्र है, जिसमें अगर हम बात करें भावनगर की, तो भावनगर जो है ये गुजरात में लोकेटेड है और ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट यहाँ पर पॉसिबिलिटी है, ठीक है। मतलब यहाँ पर काफ़ी पोटेंशियल है टाइडल एनर्जी प्रोडक्शन का। तो भावनगर का आप यहाँ पर समझ गए किस तरीके से हमें याद रखना है कि भाई हम टाइडल एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं तो पोल्स के थ्रू नगर तक पहुँचाने के भाव से ही तो हमने इसको पूरा प्लांट को वहाँ पर लगाया था, समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं। बाद अगले क्वेश्चन की बात करें। अब देखो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि एक तरफ गर्म जल के स्रोत दे रखे हैं और एक तरफ उनकी लोकेशन दे रखी है। गर्म जल के स्रोत कौन कौन से हैं? मणिकर्ण है, ज्वालामुखी है, अनहोनी है और तप्त पानी है। अगर हम बात करें मणिकर्ण की, तो आपने एक मूवी देखी है मणिकर्णिका। अब मणिकर्णिका की हीरोइन कौन है? कंगना रनौत। कंगना रनौत कहाँ की रहने वाली? हिमाचल प्रदेश की। तो ये तो भैया हो गया सही। दूसरे की बात कर लें ज्वालामुखी। अब ज्वालामुखी ये जो गर्म पानी का स्रोत है ये आपका जम्मू कश्मीर में लोकेटेड नहीं है, ये आपका हिमाचल प्रदेश में ही लोकेटेड है। अब इसको आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें अनहोनी की, तो कांग्रेस की सरकार का वहाँ पर गिरना मध्य प्रदेश में ये एक अनहोनी वाली घटना थी, क्योंकि जनता ने सपोर्ट नहीं करा था बीजेपी को, बट बीजेपी ने अपने तमाम हथकंडे अपनाते हुए कांग्रेस की सरकार को गिरा दिया। जनता के लिए एक अनहोनी वाली बात थी ये।
इस तरीके से इसको यहाँ पर याद रख सकते हैं। तप्त पानी की बात करें, हर तरफ तपता हुआ पानी कहाँ पर बह रहा है? हर दिशा में बह रहा है ये तपता हुआ पानी कहाँ पर? उड़ीसा में। जैसे ही हम दिशा बोलेंगे तो इसका मतलब होगा उड़ीसा, समझ रहे हैं? तो इस तरीके से ये यहाँ पर हमारा इसको मैच करा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, क्योंकि ज्वालामुखी जो ये आपका जम्मू कश्मीर में नहीं है, ये कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अब ये जो क्वेश्चन है इसमें आप देख रहे हो पूछा गया है कि स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए क्या प्रयोग में लाया जाता है? क्रोमियम, निकल, निकल, तांबा, क्रोमियम, ग्रेफाइट या फिर आपका बेंजीन एसिटिलीन, एसिटीन, ठीक है। तो यहाँ पर याद कैसे रखना है? अगर आप देखो स्टेनलेस स्टील की बात करो तो आपको एक बात समझ में आएगी, स्टेनलेस का मतलब क्या होता है? धब्बा रहित, और स्टील की बात करें तो स्टील तो बनाना ही है, ठीक है, मतलब वो एक धातु हो गया। तो धब्बा रहित स्टील बनाना, ये है आपका स्टेनलेस स्टील का मतलब। अब इसके लिए ऑब्वियसली बात है धब्बा रहित बनाना है तो कुछ नियम बनाए जाएंगे। अब वो नियम मतलब बनाए जाएंगे, फिर उनको क्या होगा, निकाला जाएगा, यानी कि पब्लिक को बताया जाएगा, निकाला जाएगा किसी अखबार में, किसी पत्रिका में, या किसी भी तरीके से उनको निकाला जाएगा, समझ रहे हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें किसकी, क्रोमियम की, वैसे तो ये सबको याद रहता है, बट फिर भी मैंने यहाँ पर एक एंकर पॉइंट बनाया, रीज़न बीइंग कुछ नए साथी होंगे जो शायद कंफ्यूज होते हों, तो कंफ्यूज नहीं होना एग्जामिनेशन में, टू द पॉइंट रहना है, अपने आंसर्स को ऑप्शंस के अंदर से खोजना है, यही आपकी कला है जो मैं आपको यहाँ पर सिखाऊंगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर जो नियम है और यहाँ पर मियम है, नियम और मियम एक यहाँ पर राइम बैठ रही है, बस यहीं से हमारा ये बन जाएगा पहला वाला, ठीक है। तो जैसे ही आप देखोगे क्रोमियम, आपको समझ में आ जाएगा हाँ भाई ये तो होगा। अब निकल, निकल में मात्रा हटा दो तो निकल, ठीक है, निकाले गए क्या, नियम निकाले गए ना स्टेनलेस स्टील बनाने के, तो स्टेनलेस स्टील बनाने के नियम निकाले गए, नियम से हमारा क्या हो जाएगा क्रोमियम, और निकल से क्या हो जाएगा हमारे निकाले हैं वो क्या, उससे क्या आ जाएगा आपका निकल। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा ऑप्शन ए। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि धब्बा रहित स्टील बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु ये कौन सी है, एल्युमिनियम है, क्रोमियम है, टिन है या फिर कार्बन। तो मुझे लगता है आपको अभी समझ में आ ही गया होगा जब हमने पिछला वाला क्वेश्चन देखा है जिसमें हमने स्टेनलेस स्टील की बात करी थी कि स्टेनलेस स्टील बनाने के नियम जो है उनको निकाला गया है, ठीक है, उनको निकाला गया है या फिर निकाले गए हैं। तो इससे क्या हो जाएगा आपका निकल, और जब हम नियम की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा मियम। तो आंसर हमारा क्या होगा ऑप्शन बी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि भिलाई स्टील प्लांट भारत सरकार तथा निम्नलिखित में से किस एक का संयुक्त उपक्रम है। अगर आप दुनिया के देशों की बात करोगे तो सिर्फ एक रूस ऐसा देश रहा है जिसने हमेशा इंडिया की भलाई के बारे में सोचा है। अमेरिका ने हमेशा धोखा दिया है, जब 1961 का वॉर था तब भी वो आ, इंडिया को परेशान कर रहा था, उन्नीस सौ बासठ का युद्ध जो था। उसके बाद जब चाइना वाला युद्ध हुआ तब भी उसने कभी सपोर्ट नहीं करा, इवन करगिल के वॉर में भी उसने सपोर्ट नहीं करा, तो कभी सपोर्ट नहीं करा। बट रशिया ने इंडिया के भलाई के बारे में हमेशा सोचा है। सो जब मैं भलाई की बात कर रहा हूँ तो मैं भिलाई की बात कर रहा हूँ, तो आंसर हमारा क्या होगा? ऑप्शन ए, यानी कि रशिया। आप शायद ही अब इसे कभी भूल पाएँ, हमेशा आप इसको याद ही रखेंगे। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। तो अगर हम बात करें किसकी, भिलाई की, तो मैंने अभी आपको बताया कि रूस ने छत्तीसों बार, छत्तीसों बार हिंदुस्तान की भलाई के काम किए हैं। जब मैं छत्तीसों बार बोल रहा हूँ तो इसका मतलब है मैं किसकी बात कर रहा हूँ, छत्तीसगढ़ की बात कर रहा हूँ, ना कि किसी और चीज़ की। सो छत्तीसों बार रूस ने इंडिया की भलाई के लिए काम किया है, तो भिलाई कहाँ पर है आपका, छत्तीसगढ़ में है, ना कि मध्य प्रदेश में। हमारा आंसर यही होगा क्योंकि दिस इज़ इनकरेक्ट. दुर्गापुर की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है वेस्ट बंगाल में। अच्छा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसको इस्टेब्लिश किसने करा था, हिंदुस्तान में जो अंग्रेज आए थे उन्होंने जो अपना सुप्रीम कोर्ट बनाया, जो कार्रवाई सारी शुरू करी, वो कहाँ से शुरू करी, बंगाल से। बंगाल पर अधिकार करने के बाद ही तो बहुत तेज़ी से ये लोग फैले हैं, ठीक है। उसके बाद मैसूर गए और साथ में पैरेलली इन्होंने मराठों पे भी हमला करा। उसके बाद धीरे धीरे पूरे हिंदुस्तान को ही अपने अधीन कर लिया। बट शुरुआत कहाँ से हुई थी, बंगाल से। समझ रहे, दुर्गापुर कहाँ पर है, बंगाल में। और इसको इस्टेब्लिश कराने में किसका सहयोग रहा था, ब्रिटेन का। ब्रिटेन ने यहाँ पर सहयोग किया था दुर्गापुर जो संयंत्र है इसको स्थापित करने में। इसके बाद जमशेदपुर की बात करें, ये तो मुझे लगता है यार आप सबको पता ही होगा कि झारखंड में तो इसके लिए कोई भी एंकर पॉइंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। बट यहाँ पर अगर हम बात करें कि भाई इसको इस्टेब्लिश किसने करवाया, कौन सी कंट्री का यहाँ पर सहयोग रहा था, ये थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट है। तो इसको इस तरीके से यहाँ पर याद रखना है कि ये जो जमशेदपुर है, ये जमशेद जी टाटा, यानी कि टाटा वालों का पूरा इस्टेब्लिश करा हुआ है ये, यानी कि प्राइवेट ओन्ड है ये। तो ये जो संयंत्र है ये प्राइवेट ओन्ड है, कहाँ पर है, झारखंड में। इसमें किसी और कंट्री का कोई सहयोग नहीं था। इसके बाद राउरकेला की बात करें तो राउरकेला कहाँ पर है आपका, उड़ीसा में। और हर दिशा में मनी का बोलबाला है। जब मैं मनी कह रहा हूँ तो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, जर्मनी की, ठीक है। स्पेलिंग थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया ताकि आपको याद रहे। चलिए अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये जो क्वेश्चन है इसमें आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि राउरकेला इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क इसकी आपूर्ति होती है क्योंझर से, डल्ली राजहरा से, कमान गुंडी से या फिर मयूरभंज से। जब भी आपसे कोई मनी की बात करेगा, जब भी कोई आपसे मनी की बात करेगा तो आप क्या कहोगे कि क्यों मैं तुम्हें मनी दूं, क्यों मनी दूं मैं तुम्हें। मनी से हमारा क्या होगा, जर्मनी, जिसने इस्टेब्लिश करा किसको, मतलब हेल्प करवाई राउरकेला जो इस्पात संयंत्र है इसको इस्टेब्लिश कराने में। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि राउरकेला जर्मनी। अब यहीं पर जो आपका लौह अयस्क की आपूर्ति होती है तो ये कहाँ से होती है आपकी, क्योंझर से, ठीक है। अब ये याद कैसे रखना है आपको, याद इस तरीके से ही रखना है कि जब भी कोई मनी मांगेगा तो आप पूछोगे उससे कि क्यों मनी मैं आपको दूँ, तो क्यों वाला जो क्वेश्चन है वो आपको इस वर्ड के अंदर से दिख रहा है, बस यहीं से आपको इसको याद रखना है। सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। आई होप काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा ये सेशन और चीज़ें आपको याद हुई होंगी, अगर नहीं थी तो, और अगर आपको याद थी तो वेल एंड गुड है, कन्फ्यूजन भी अब आपको नहीं होगा। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.